2022 आ गया है और मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ बिकॉज़ मैंने स्टार्ट कर दी है न्यू स्किल्स अपग्रेड करनी। यस, न्यू स्किल्स अपग्रेड करेंगे, खाली जॉब्स के लिए नहीं, अपनी लाइफ को भी इम्प्रूव करेंगे। कुछ भी कुछ भी करके हमें इम्प्रूवमेंट करना ही करना है। ये तो सिर्फ एक बहाना है कि भाई नया साल आया है, कुछ नई नई चीज़ें हो रही हैं, सब जगह एंजॉयमेंट कर रहे हैं, तो कुछ स्किल्स भी अपग्रेड कर लेते हैं, राइट। सो आज उसी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आई थिंक आपने मेरा एक सेशन पहले जो अभी आया है वो देख लिया होगा, जो मैंने न्यू ईयर रेजोल्यूशंस पे डिस्कस किया था। किया है तो ज़रूर उसको फॉलो करें, देखें, नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देखें बिकॉज़ वो बहुत हेल्पफुल होने वाला है। और इसी के साथ hello everyone, this is Sugandha and you are watching readytogetupdate and welcome back to my channel. And I hope so आप पीछे के सारे सेशंस देखते जा रहे हैं, नहीं देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स इसीलिए बना हुआ है कि जो भी पीछे के सेशंस छूट गए हैं उन्हें देखते रहें, या फिर चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में भी चेक कर सकते हैं, चैनल के वीडियोस में भी देख सकते हैं, क्योंकि मैं दे रही हूँ रेगुलरली बहुत सारे सेशंस आपके करियर पे, hr पे, जॉब इंटरव्यूज पे और जो भी आप मुझसे रिक्वेस्ट करते हैं, राइट। सो आपने ये भी तो कर ही दिया होगा कि जब मुझे सुन रहे हैं पहली बार तो सब्सक्राइब तो कर ही दिया होगा चैनल, और वो जो क्यूट से बेल आइकन है उसको हिट कर दिया होगा, बिकॉज जो आप सेशंस रिक्वेस्ट करेंगे वो आपको मिलेंगे आपके नोटिफिकेशन फीड में। ओके, सो चलिए आज डिस्कस कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा करियर की ही बारे में बात नहीं करूंगी, लेकिन हाँ कुछ फोकस वाली चीज़ों पे तो हमें बात करनी चाहिए। तो सबसे पहली स्किल्स जो हम अपने अंदर डाल सकते हैं वो है इनोवेशन स्किल्स। अब ये क्या है, क्या इनोवेट करना है? यस, कुछ भी नया, कुछ भी ओरिजिनल जो आप सोचते हैं, इट कुड बी एनीथिंग। अगर आप एक स्टूडेंट हैं, आप एक हाउसवाइफ हैं, आप एक करियर ओरिएंटेड जॉब सीकर हैं, आपका एक बहुत वेल सेटल्ड करियर है, तो कुछ भी इनोवेट करना है। हम लोग भूल जाते हैं अपनी पूरी डेली लाइफ में कि कोई चीज़ हम कर सकते हैं, कुछ हम डिफरेंट कर सकते हैं। अब इनोवेशन की मैं बात करूं, अगर आप स्पोर्ट्स पसंद करते हैं, आप खेलते हैं, तो आप अपने लिए बास्केटबॉल बकेट भी बना सकते हैं, वो भी एक इनोवेशन ही है। मतलब प्रॉपर उसको कैसे, उसका जो स्टैंड होता है वो बना सकते हैं, जिसमें से वो नीचे गिरती है उसको आप बना सकते हैं। बहुत सारे वेज हैं इसको करने के। अगर आप एक स्टूडेंट हैं, अपने लिए टेबल का सेटअप कर सकते हैं बहुत अच्छा, अपने लिए बुक्स कैसे सेट करनी है उसको भी इनोवेट कर सकते हैं, उसकी शेल्फ्स बना सकते हैं किसी भी चीज़ को यूज़ करके, राइट। ऐसी बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। अगर आप एक हाउसवाइफ हैं तो किचन में बहुत सारी चीज़ें आप कर सकती हैं। किचन में जो नॉर्मली स्लैब्स होते हैं आप उन्हें क्रिएट भी कर सकते हैं, उन्हें डिफरेंट तरीके से भी रख सकते हैं। और अगर।
अगेन अगर आप एक स्टूडेंट हैं, आप एक पेन स्टैंड बना सकते हैं, बहुत नॉर्मल है। आप अगर आप एक बहुत वेल सेटल्ड पर्सन हैं तो अपनी कबर्ड्स के लिए कुछ बकेट्स बना सकते हैं, जैसे कि आप जो अपना सामान है उसको अलग-अलग सेपरेट करके रख सकते हैं, राइट। ये मैंने कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं और आप मुझे प्लीज़ ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएँ आप क्या करने वाले हैं और आप क्या सोचते हैं कि हम इनोवेट कर सकते हैं। ये बहुत छोटे-छोटे एग्जाम्पल है, मैंने बहुत बड़ी पहाड़ों पे जाने वाली बात नहीं करी है because फिर ये ऐसे हो जाएगा हमारे पास सोर्सेज नहीं है, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है। सो इट्स बेटर कि हम अपने ही लेवल से छोटा-छोटा उठ के कुछ भी इनोवेट करें जो हमें अच्छा लगता है, राइट। सेकंड आ जाती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और प्लीज़ इसको ज़रूर करिएगा, इस बार हमें ज़रूर करना है, चाहे आप किसी भी एज ग्रुप में हैं। टाइम मैनेजमेंट स्किल्स, यस, आप चाहे किसी एज ग्रुप में हैं, आप चाहें अभी सिर्फ पढ़ रहे हैं, आप चाहें अपने करियर में वेल सेटल्ड हैं, आप चाहें जॉब्स ढूंढ रहे हैं, आप चाहे हाउस वाइफ्स हैं, एक बार सोच कर देखिए कि आपका टाइम कहाँ जा रहा है। यस, हम लोग बहुत बहुत टाइम तक खाली बैठे रहते हैं, कैसे अपने टाइम को यूज़ कर रहे हैं। बहुत सारे लोग तो ऐसे खाली गॉसिपिंग्स में निकाल देते हैं बहुत ज़्यादा समय, उसके साथ वो कुछ और कर सकते हैं और जब वो कुछ और करना स्टार्ट करेंगे तो उनका फोकस शिफ्ट हो जाएगा, वो गॉसिप्स नहीं करेंगे। ओके, सो अपने आप को मॉनिटर करिए। मैंने अपने लास्ट सेशन में भी बताया था टाइम को मैनेज करने के लिए 24 आवर्स अपने आप को मॉनिटर करिए। यस, ये बहुत ज़रूरी है। एक बार आप मॉनिटर करेंगे अपने आप को 24 आवर्स के लिए ना, आप खुद से फील करेंगे कि आप क्या काम करते हैं और क्या नहीं। आप चाहे किसी भी एज ग्रुप में हैं, आपके पास हमेशा फ्रूटफुल एक्टिविटी करने का टाइम हो सकता है। यस, आप उस टाइम को कहीं और स्पेंड कर सकते हैं और अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं। आपको चाहे अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल रही हैं, बहुत सारी हाउस वाइफ्स यहाँ पर हो सकता है बोल सकती हैं कि भाई हमारे पास तो टाइम नहीं होता, ये नहीं होता, फिर भी बहुत सारा हमारे पास कई बार टाइम निकल जाता है जिसको हम सिर्फ उन चीज़ों में स्पेंड कर देते हैं कि हम इसे देख रहे हैं, हम ध्यान लगा रहे हैं, हम मेड के पीछे भाग रहे हैं, हम उससे काम करा रहे हैं। ये एक एग्जाम्पल है, इसको गलत ना लें। मतलब when you have kept a maid तो उसके पीछे पीछे रन अराउंड करना, I don't think कि इट्स फाइन। आप उस टाइम को कहीं और यूज़ कर सकते हैं। जब आपने किसी को किसी पर्पज़ के लिए लगाया हुआ है तो हाँ ठीक है, आपने थोड़ा बहुत देख लिया कि कैसा काम हो रहा है, उसके बाद आप अपना शिफ्ट कर सकते हैं टाइम किसी और फ्रूटफुल एक्टिविटी में। ऐसे ही हम बहुत सारा टाइम ऐसे ही वेस्ट कर देते हैं उल्टी सीधी चीज़ों में, फ़ोन इधर रख दिया उधर रख दिया, फिर उसे एक्सप्लोर करे जा रहे हैं, टीवी कभी खोल रहे हैं, कभी टीवी खोल के डाल दिया, उसको खोल के आ गए, फिर दूसरे रूम में चले गए। Just monitor yourself for 24 hours के आपका टाइम कहाँ स्पेंड हो रहा है। It will really help you. Okay, Third, now third is career focused skill. Now ये तो हमें इस साल अपग्रेड करनी ही करनी है, अपने करियर के लिए कुछ काम करना ही करना है। चाहे हम किसी एज ग्रुप में हैं, चाहे हम वेल सेटल्ड भी हैं, स्टिल हमारे पास कहीं ना कहीं स्कोप होगा नई चीज़ों को सीखने का, करियर रिलेटेड नई चीज़ों को सीखने का। हम जिस भी इंडस्ट्री में हैं वहाँ की मैगजीन्स उठाइए, अच्छी मैगजीन्स उठाइए, वहाँ ट्रेंड्स क्या चल रहे हैं, क्या हो रहा है वहाँ, क्या चीज़ें हम अपग्रेड कर सकते हैं अपने अंदर। हम अगर एक जॉब सीकर हैं, कहाँ कमी रह रही है, क्यों कमी रह रही है, कहाँ हम लैक कर रहे हैं। हम हर बार ये कह देते हैं कि भाई मेरी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी नहीं है, तो हम बार बार ये टाइप करते हैं, उसको इम्प्रूव क्यों नहीं कर रहे हैं, राइट right? बहुत सारे लोग प्रॉपरली मोबाइल्स नहीं चला पाते हैं। अब यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ उन लोगों की जिनके समय में मोबाइल्स नहीं थे, जो थोड़े ज़्यादा एज ग्रुप में हैं, तो कहाँ प्रॉब्लम आ रही है, क्यों नहीं। मतलब अगर आपको कुछ हेल्थ इश्यूज हैं, आप ज़्यादा देर तक मोबाइल नहीं देख सकते हैं, दैट्स फाइन, नहीं देखिए, लेकिन कुछ बेसिक चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं डेवलप करनी, वो आपको हेल्प कर सकती हैं आपकी लाइफ के लिए। मैंने ये करियर से थोड़ा डाइवर्ट कर दिया ओल्ड एज पीपल पे, लेकिन ये जो मेरा सेशन है, ये आज कंप्लीट का सेशन है, ये कम्प्लीटली सबके लिए है, सब जनरेशन्स के लिए है, बिकॉज 2022 सबके लिए आया है। ये कम्प्लीटली ऐसा सेशन नहीं है जो कि करियर रिलेटेड है। सो, यहाँ पे आप जो ये मेरा थर्ड पॉइंट है, इसमें जो भी आपकी करियर रिलेटेड स्किल है जो कि रह रही है, जिससे आप लैक कर रहे हो, उसको ज़रूर और ज़रूर चेंज कीजिए, ज़रूर अपने अंदर इम्बाइब कीजिए, ज़रूर डेवलप कीजिए, अपग्रेड कीजिए। Okay, fourth is creative skill, और ये है मेरा फेवरेट। जिस भी चीज़ का शौक है, I am passionate about dance, I am passionate about sports, I am passionate about mehndi making, I am passionate about rangoli, मतलब किसी भी चीज़ के लिए आप अगर पैशनेट हैं, कोई भी ऐसी चीज़ है जिसके लिए आप क्रिएटिव फील्ड्स में पैशनेट हैं, उसको बढ़ाइए, उसको और इंक्रीज करिए, थोड़ा सा टाइम निकालिए। देखिए मैं हर चीज़ पर आपसे बोल रही हूँ कि टाइम निकालिए, टाइम निकालिए। आप एक वीक में ऐसा भी कर सकते हैं कि 2 दिन इस स्किल के लिए दे दिया, 3 दिन इस स्किल के लिए दे दिया। और ऐसे भी लोग हैं जो 24 घंटे में बहुत ज़्यादा अपना टाइम वेस्ट ही करते हैं, मतलब सोते हैं, सुबह खाते हैं, पीते हैं, फिर दिन में सो जाते हैं, फिर कुछ काम नहीं करते हैं और फिर कहते हैं भाई मेरे पास जॉब नहीं है। ओके, तो क्रिएटिव स्किल्स अपनी ज़रूर बढ़ाइए, पता नहीं, वी नेवर नो कि हमारी क्रिएटिव स्किल्स कब काम आ जाएंगी। Like if I talk about myself, ये uh, मेरा एक बहुत बड़ा पार्ट था स्पीकिंग, पब्लिक स्पीकिंग, बोलना, अपनी बातों को एक्सप्रेस करना थ्रू वीडियोस। मैं ऐसे ही जब यूट्यूब पे भी नहीं करती थी तभी मैं बोलती रहती थी। बहुत सारे लोग मुझे इनफैक्ट घर में ये भी कहते थे कि तू अपने आप से बात करती है, अपने आप से बोलती है, बट मैं बहुत फ्रूटफुल ही बातें बोलती हूँ हमेशा। मतलब कोई भी लेक्चर है, कोई भी एजुकेशनल चीज़ है, उसको डिलीवर करना, उसको समझाना, उसको बताना। जैसे मैंने एक टॉपिक रीड करा तो मैं अपने आप से बोल रही हूँ उस टॉपिक के बारे में, मिरर में देख के कर रही हूँ, कभी मैं कुछ काम कर रही हूँ तब उस टॉपिक के बारे में बोल रही हूँ। तो इस तरीके की ये क्रिएटिव चीज़ें हैं, पता नहीं आपका ये कब प्रोफेशन बन जाए जैसा मेरा बन रहा है। ओके, सो इसलिए ज़रूर ट्राई करें।
Now fifth <laughs> जो कि अगेन कह सकते हैं कि सेकंड नंबर पे मेरा फेवरेट है, जिसमें बहुत बार मैं भी लैक कर जाती हूँ और ये हम सबको फॉलो करना चाहिए, ये है consistency skill. You have to be consistent. जो भी चीज़ प्लान कर रहे हैं उसमें कंसिस्टेंट रहिए, चाहे धीरे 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 स्टेप रखिए। पहले तो बहुत सारे बड़े गोल्स मत बनाइए, बहुत सारे रेजोल्यूशंस, बहुत सारे स्किल्स अपग्रेड करने के लिए मत सोचिए, कुछ कुछ चीज़ों पे ही काम करिए, जैसे कि धीरे धीरे बढ़ेंगे तो बोरिंग नहीं होंगे। बहुत सारा काम एक बार में कर लेंगे तो हम क्या होगा, एक दिन, दो दिन, चार दिन बहुत ही ज़्यादा जोश में कर लिया और फिर उसके बाद इतना बोर हो गए कि पांचवें दिन काम करने का मन ही नहीं करा और कंसिस्टेंसी छूट गई। कंसिस्टेंसी इज बेसिकली लगातार करना किसी काम को। लगातार का मतलब ये नहीं है कि पूरे दिन करते रहना, मतलब एक टाइम, स्पेसिफिक टाइम अगर आपने कोई चीज़ स्टार्ट करी है तो उसको स्पेसिफिक टाइम पे डेली करना, उस पर वर्क करना। ऐसा नहीं है कि एक बार सोचा, कुछ करना शुरू करा और फिर उसको छोड़ दिया। ओके, ऐसा मत करिए। ये आप कर सकते हैं कि वन वीक चैलेंज दें अपने आप को, फिफ्टीन डेज चैलेंज दें, थर्टी डेज चैलेंज दें, कुछ कुछ टाइम के लिए दें, फिर आपकी वो हैबिट्स में डेवलप हो जाएगा। यस, ये बहुत आसानी से होता है कि हम अगर कोई चीज़ को ऐसे चैलेंज दे के करें तो वो हमारी चीज़ों का पार्ट बनने लगती है। उस समय हमारे माइंड में वो स्ट्राइक होने लगता है, अरे मुझे वो काम करना था, अरे ऐसा था। ओके, सो बी कंसिस्टेंट। आप कोई भी काम कर रहे हैं उसमें कंसिस्टेंट रहिए। ऐसा मत करिए कि कभी करा कभी नहीं करा, तो फिर उसका अल्टीमेटली अल्टीमेटली जो रिजल्ट आएगा वो यही आएगा, zero. Okay, so I hope so ये इनफ था। और आप भी मुझसे प्लीज़ ज़रूर शेयर करें कि आप कौन-कौन सी स्किल्स अपग्रेड करने वाले हैं कमेंट बॉक्स में। प्लीज़ मैं वेट करूँगी, देखूँगी इसको, प्लीज़ ज़रूर देखें और शेयर करते रहें। एंड नेक्स्ट वीडियो तक के लिए all the very best. Hope so ये आप लोगों के लिए बेनिफिशियल होगा। Thanks for watching, bye bye.